जोहर आप सभी स्ट्योएंट्स का आप सभी की YouTube चैनल छारखंड मैस जोन पर मैस इंचेंद्र आप सभी हें कंचल रहा है समश्चत्री के बच्चों के लिए ये वीडियो लेक्चर सेशन मैं चला रहा हूँ पेपर नमबर 6 है All Universities के लिए ये वीडियो लेक्चर्स है चाहे आप जारकन के किसी भी उनिवर्शिटी से क्यों ना पढ़ रहे हो या फिर इंडिया के किसी भी उनिवर्शिटी से क्यों ना आप पढ़ रहे हो जारकन में Most of the जो इनिवर्शिटी से चलती है BBMKU, BVU, SKMU और भी अधर्स जितने भी LNMU जो की भीहार में चलती है जितने भी उनिवर्शिटी से आप क्यों ना बिलॉंग करते हो कोई भी आप उनिवर्शिटी से क्यों ना बिलॉंग करते हो तो आपके लिए ही ये ग्रूप थियोरी का वीडियो लेक्टर सेसन में बना रहा हूँ जिसमें मैं आप लोगों के book से book का ही examples मैं deal कर रहा हूँ और यह example number 9 deal करने वाला हूँ और इससे पहले example number 8 तक मैं deal कर चुका हूँ और यह totally लाल जी परशाथ से related है यह लाल जी परशाथ book का है और जब जब थियोरम और theory की बार्वी आएगी जब जब theorem और theory की बारी आएगी तब तब मैं board पर बता दूँँगा और जब examples इस परकार से इतना vast examples है बहुत लंबा-लंबा मतलब जो है कि बहुत ज़्यादा ही examples है number of examples बहुत ज़्यादा है इसी वैसे हम लोग जो है कि इसका सहरा लेना पड़ रहा है ओके चलिए स्टार्ट करते हैं एक्जांपल नमबर नाइन प्रूब डाइट दा सेट आफ ननजीरो इसको जों कर लूँ हां प्रूब डाइट तस शेट आफ ननजीरो रियल नंबर फॉर्म्स एन अवेलियन ग्रूप अंडर मल्टिप्लिकेशन हमको प्रूब करना है कि नन एक्जांपल नमबर 7 में मैंने आपसे बात किया था नन जीरो रैस्टनल नंबर पर ठीक है और अब एक्जांपल नमबर 9 पे आप सभी से बात कर रहा हूं नन जीरो रियल नंबर पर हना तो याद रखिए कि यहाँ पर प्रूफ क्या करना है पहले समझे कोशन को यहाँ प बनता है वह एक अबेलियन गू बनाता है अंडर मल्टिप्लिकेशन बाइनेरी ओप्रेशन मतलब जो आपका ओप्रेशन दिया हुआ है वह बाइनेरी ओप्रेशन होना चाहिए हैं तो उस केस में यह जो रियल नंबर 10-0 है जो रियल नंजिरो रियल नंबर के जो सेट है वह एक अविलियन ग्रूप बनाएगा है ना तो यह क्लिर है चलिए आगे हम लोग इसको प्रूफ करते हैं तो अगर अगर अविलियन बनाएगा तो अब्विस जी बात है कि पाच्छों प्रॉपर्पेटिस को सडिस्पाइट क करेगा अब पहले तो गृफ बनेयाई करें बनेगा गारेंटी बंचलिए दर्थे करता है की निए सबसे पहले क्या करेंगे लेट कर रहें जीरो काटा दे रहे हैं हना तो उसमें इसलिए स्टार्ट लगा रहे हैं ताकि वो रिपरजेंट कर सके अगे देखिए को सडिस्पाइट करेगा एभी कोई दोटो रियल नंबर है तो ए और बी में अगर मल्टिप्लाई करेंगे बीच में इस्टेरिक के जगा पर ए कि यहां पर मल्टिप्लिकेशन का उप्रेशन दियावा इसी वैसे तो मल्टिप्लाई करेंगे दो रियल नंबर को तो वह नंग जीरो रियल नंबर को अगर मल्टिप्लाई करेंगे हना तो वह नंग जीरो रियल नंबर ही रहता है यानि क्लोजर को सटिस्पाइड कर गया एसोसियेटिविटी में देखेंगे तो A, B, C तीन नंजिरो रियल नंबर है तो A into B और into C पहले A, B को multiply करने के बाद फिर C को फिर A को अलग रख देंगे और B, C को पहले multiply कर देंगे फिर A से multiply करेंगे तो इस इस्तिति में हमको LHS मिलेगा यह LHS मिलेगा और यह RHS मिलेगा औ Q34 कुछ भी आपको जो मन कर रहा है रख लिजिए, तो एस्टिविटी में ये हम लोग पता चला कि किनी 390 normal को या किनी 210 सीमेंट को अगर है सो से तीटिविटी चेक किया जाए तो एस्टिवाठोर्छों को फॉलॉ करता है अगे दिखिए ऐस्ग्जिस्टंस उभ आइडि एलिमेंट एक बात याद रखिए यहां पर जो ऑप्रेशन दिया हुआ बाइनेरी ऑप्रेशन वो मल्टिप्लाई का दिया हुआ है और आपको एक बात मालूम होना चाहिए कि एक माली एक रियल नंबर है जोकी नंजीरो रियल म् मेंबर है जोकि और अर्स्टारड का नंजीरो और स्वीच बात है अब जब नंजीरो है तो भाई A को अगर A में क्या हम ऐसा मल्टिप्लाइ करे और बाएं इता देखिए यह दाएं से A में क्या हम मल्टिप्लाइ करे कि उसमें कोई बदलाव ना आए और वो A ही रहा जाए तो ऐसा नंबर जिसको मल्टिप्लाइ करने के बाद किसी भी नंबर में किसी भी नंबर में अगर हम उस नंबर को अगर मल्टिप्लाइ करे और उस नंबर के मल्टिप्लाइ करने से मेरा A अगर बदले नहीं मेरा A में बदला नहीं आए तो फिर उस E नंबर को हम identity element कहते हैं तो कहने का मतलब यह तभी संबह है this is possible when e का value 1 हो तभी यह possible है which belongs to r star और obvious सी बात है कि e का value अगर 1 है तभी यह होगा और e का value 1 यानि कि 1 तो बिलॉंग करता ही यह करता है r star में r star क्या है तो none 0 real number का set है उसमें 1 तो बिलॉंग करता ही है and also a belongs to r star और साथ साथ a भी तो बिलॉंग करता ही है वो तो पहले ही हम लोग जाते है तो यहां पर identity क्या हो गिया exist हो गिया आगे दिखिए अब inverse की बार यह है तो existence of inverse चेक करते आई ए भी दो real number है है ना ए भी दो real number है और कैसा real number है तो none 0 real number है तो a को b से multiply कीजिए है ना मतलब ऐसा समझिए हमको यहां पर क्या चाहिए इन वर्स चाहिए हमको यहां पर क्या चाहिए इन वर्स चाहिए है ना तो a में हम क्या ऐसा multiply करेंगे क्या A में हम क्या ऐसा multiply करेंगे देखें समझेगा यहाँ पर यहाँ पर A और भी दोटो non zero real number है यह guarantee है कि non zero real number है confirm ओके तो भई A में हम ऐसा क्या multiply करेंगे दाएं से और A में ऐसा हम क्या multiply करेंगे 22 A में ऐसा हम क्या multiply करेंगे दाएं से और A में ऐसा हम क्या मल्टिप्लाइ करेंगे बाएं से तो भी मल्टिप्लाइ करेंगे जिससे कि हमारा E हो जाए आइडेंटिटी इलामेंट आ जाए और हम लोग पहले ही देख चुके है कि आइडेंटिटी इलामेंट मेरा 1 है तो A में हम क्या multiply करेंगे बाएं से और A में हम क्या multiply करेंगे दाएं से जिससे की multiply के बाद तुरंत बाद हमको एक identity element मिल जाए यही तो inverse का definition होता है जैसे की अगर multiplication का respect में मैं बात करूँ कि 2 का inverse कौन है तो 1 by 2 है क्योंकि 1 by 2 को 2 से multiply करने के बाद मुझको I 1 दे देता है और 1 ही तो identity element होता है इनवर्स का मतलब क्या होता है किसी भी element को अगर उसके inverse से multiply किया जाए और अगर result मेरा 1 आता है तो फिर वो element उस element का inverse क्यालाता है यानि कि अगर हम A को B के साथ multiply कर रहे है या B को A के साथ multiply कर रहे है और हमको बदले में identity element मिल रहा है इसका मतलब B A का inverse है या फिर हम लोग ऐसा इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि A B का inverse है A B का inverse है A जो है कि B का inverse है या ऐसा भी कह सकते हैं कि B जो है कि A का inverse है और बिस सी बात है आईए आगे देखते हैं It is possible यह संभाव है तभी जब when B का value 1 by A हो B का value अगर 1 by A होगा तभी तो A A कटेगा तभी तो वो real number बन पाएगा Sorry identity बन पाएगा यह तभी possible है जब B का value मेरा 1 by A होगा 1 by A होगा तो A कटेगा है ना तभी तो वो identity element E बन पाएगा और E का value 1 है तो 1 आप आएगा जो कि none 0 भी है और R star में भी belong करता है है ना जो R star में belong करता है मतलब none 0 real number के set में भी belong करता है Here B is A inverse of A तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि B जो है वो A का inverse बन गया इसका मतलब यहाँ पर inverse exist करता है किसी भी number को आप reciprocal करो या fraction में करो उससे कोई मतलब नहीं हो तो real number होता ही है और एक बात है कि अगर none 0 real number है तब उसका हम लोग जो है की reciprocal कर सकते जीरो real number है लेकिन उसको हम लोग reciprocal नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो non 0 real number नहीं है वो वो 0 real number है 0 मेरा 0 real number है इसलिए अगर हम 0 का reciprocal करना जाएंगे तो 1 by 0 हो जाएगा तो यहाँ पर जहमेला हो जाएगा create कि 1 by 0 undefined होता है और यहाँ पर मैं non 0 real number क्यों लिया था अब आपको सायद समझ में आ रहा होगा क्यों क्योंकि non 0 real number का हम लोग inverse find out कर सकते हैं जैसे a कोई non 0 real number है इसलिए उसका inverse exist किया 1 by a जो की b के form में है be equal to 1 by a hence all hence all four axioms are satisfied संतुस्ट हो गया सारा के सारा चारो के चारो कंडिशन्स therefore the state of non 0 real number इसलिए state of non 0 real number एक group बना रहा है under multiplication operation under multiplication binary operation अब चलिए आगे देखते हैं commutative a b कोई दोटो non 0 real number है और a और b में चुक्कि हम लोगो क्या दिया हुआ है multiplication का sign दिया हुआ है operation क्या दिया हो multiplication का operation हाना तो यहां पर मैं क्या किया हूँ a steric b और b steric a किया हूँ मैं steric के जगा पर मैं into को लगाना चाह रहा हूँ ओके तो मैं next step में data करके भी कर दिया हूँ a into b चाहे b into a करो आप कोई भी दोटो non 0 real number उठा लो हाना अब उन दो real number को multiply करो आपस में हाना जैसे कि मैंने वान और टू को उठा लिया एक जगा पर वान और भी के जगा पर टू आप कुछ भी उठा सकते हो 2.5 2.6 कुछ भी आपकी जो इच्छा कर रहा है 0.33 कोई भी इचाहे इच्छनल रहे हो लो के दिक्ट है हम लोगय कि उठा लो के दिक्कत है हम लोग दो रियल फ़र बात कर रहे ना तो रैस्टट रहे चाहे राए Sorting रहे चाहे and a हो रहे है इंटिज इसाब सब जो है की इसाथ मल्डिप्लाय करो यानि कि आप 1 को 2 एक साथ मल्डिप्लाय करो में लगे करो हरा इसी वज मुटेटिब भी हो गया यानि कि दज ओल फाइब देखिए मेरा फाइब लिखने का इस्टाइल भी देखिए गजब है ना पांच लिखके आइब लिख दिए चली कोई दिकत नहीं दज ओल फाइब पॉस्चुलेट्स आर सेटिसफाइड पांचो के पांचो एंड हैंज आर इस्टेरीक इसी वजह से आर इस्टेरीक जो की नन जीरो रियल नंबर का सेट है वो क्या बन गया इस एन अवेलियन ग्रूप अंडर मल्टिप्लिकेशन चली अब आगे बढ़ते हैं कुछ नोट देख लेते हैं दिवार्ड नन जीरो हैस दा सेम सिगनिफि कि अगर नन जीरो नहीं होता अगर जीरो होता तो फिर इनवर्स एक्जिस्ट नहीं करता तो ठीक इसी परकार से यहां पर भी वही सिलसिला हुआ कि अगर नन जीरो ना हो करके जीरो होता तो फिर यहां पर यह जो है कि रियल नंबर का जो सेट है वो कभी भी फिर क्या नही नहीं बन पाता हाँ रियल नंजीरों रियल नंबर सेट बनता है है ना मल्टिपलिकेशन के रिस्पेक्ट में कि तो वही लिख रहा है दिवर्ड नंजीरों है डा हाँ वही लिख रहा है the word non zero has the same significance as in example 7 जिस परकार से example 7 में non zero real number का significance था ठीक उसी परकार से इस example number 9 में भी same significance है and by adding 0 to our hysteric अगर हम लोग zero add कर दे non zero real number के सेट में आर इस्टरिक में या आर स्टार में it seizes to be a group तो इसको यह क्या बनने से रोग देगा इसको non zero real number को जो है की सीज कर देगा group बनने से under multiplication जिस परकार से गाड़ी सीज हो जाती है ना उसी परकार से मदब बंद हो जाती है तो उसी परकार से यह भी बंद हो जाएगी है ना group under multiplication यानि कि याद रखिएगा आर में हमको 0 जोड़ना नहीं है फॉर दी सिंपल रिजन यह छोटा मुटा रिजन के वज़ा से डैट देर इस नो मल्टिप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ जीरो इन और स्टैरी और स्टार यानि कि इस छोटा मुटा जीरो के कारण मेरा इनवर्स एक्जिस्ट नहीं करेगा जिसके वज़ासे मेरा नंजीरो रियल नंबर का सेट फिर गुरूप नहीं बन पाएगा इसलिए 0 का अँटा देते हैं इसलिए तो नंजीरो रियल नंबर बोल रहा है चलिए example number 10 देख लेंगे पुरूप डट दड़ सेट ओप complex numbers is an abelion group under multiplication हमको दिखलाना है कि complex number complex number complex number का जो set बनता है वो एक abelion group बनाता है under addition में ओके आईए देखते कैसे इसको पूरूप किया जाए लेट मान लेते हैं कि c b the set of complex numbers डटीज ना नंबर सब्दी फर्म तो कंप्लेक्स नंबर इसी प्रकार से मिलता है एक्स प्लस आयोटा वाई वैर एक्स और य एक रियल नंबर होता है और आयोटा क्या होता तो रूट अंडर आइनस वन इमेजिनारी नंबर आगे देखी हूँ क्लोजर को देखता हो कि कर रहा है कि नहीं सबीड चानने के लिए लिख नबर बनाना पड़ेया तो मालेते उपक्स नंबर कंपलेक्स नंबर बनाते हैं और वो P प्लस IQ के फॉर्म में है जो की complex नंबर में विलॉंग कर रहा है अब A प्लस B को हम बारी बारी से जोड़ेंगे A के जगा पर A रख देंगे B के जगा पर B रख देंगे M और P real part को एक अलग करेंगे और IOTA के साथ imaginary part N प्लस Q को अलग करेंगे आगे देखिए M, P, N, Q ये सभी के सभी real number में विलॉंग करते है real numbers है और सो M प्लस P ये भी M प्लस P भी और N प्लस Q भी एक real numbers है हाला कि M प्लस P real part है और N प्लस Q imaginary part है बढ़ याद रखी है N प्लस Q real number भी है बढ़ा है इमेजनरी के साथ जो है उसको imaginary part कहते है और जो real है उसो real है आगे है लेट M प्लस P को हमने S मान लिया और N प्लस Q को हमने T मान लिया S और T तब real number है ही है और A प्लस B मेरा क्या हो जाएगा 308 प्लस B के जगा पर क्या हो जाएगा S हो जाएगा एक जगा A प्लस Q के जगाऄ और N मेरा क्या हो गया Capital T और यह भी मेरा complex number में ही बिलोंग करेगा इसका मतलम मैंने दो complex number को लिया और दिखा दिया कि उनका जो addition कि respect में हमको addition कि respect में इन ना था देख लीजिए अंडर एडिशन मैंने दिखा दिया कि एडिशन के रिस्पेक्ट में यह एक कॉंप्लेक्स नंबर ही फॉर्म कर रहा है ठीक है इसको लिख देंगे क्या लिखेंगे निच्ट एडिशन करता है कि ने क्या कि क्यूंप्लेक्स नंबर मुप्लस एडिशन क्रेंगे माना लिया एक क्यूंक फोण बारी और प्लस और एडिश्एक्स में ऐगाured a plus b plus c होगा ठीक है तो a का value रखा मैंने b का value रखा c का value रखा रखने के बाद एक तरफ मैंने real part किया एक तरफ मैंने imaginary part किया और a plus b plus c अब यह equation 1 हुआ equation 2 निकालते है a का value रखो b का value रखो और c का value रख दो अब फिर सबको solve करेंगे तो पता चलेगा m plus b plus u और real part एक तरफ आगिया imaginary part एक तरफ आगिया यह equation 1 है equation 2 है दोनों तरफ आप देखिए मिलाई है अपनिया से तो दोनों का दोनों value सेम है यानि कि a plus b plus c और a plus b plus c हैना equation 1 और equation 2 दोनों आपस में बराबर है हैना from equation 1 and 2 a plus b plus c और a plus b plus c यानि कि lhs रहे जिस बराबर होगे यानि कि associative हो बिया आगे identity दिखाना होगा existence of identity मैंने माना क्या existence of identity of c मतलब c complex number के set में ही identity exist होना चाहिए करना चाहिए तो मैंने क्या किया एक complex number बनाया ऐसा 0 प्लस iota 0 इसा लिख सकता हूँ है न एडिशन की respect में हमेशा याद रखेगा जो identity element होता है वह 0 होता है और multiplication की respect में वह होता है कौन वान होता है यहाँ पर 0 तो अगर लिख देंगे स्रीफ तो वह तो complex number नहीं होगा इसलिए 0 को मैं 0 प्लस iota 0 लिखा हूँ ताकि मैं यह आपको बता सकूँ कि 0 भी एक complex number है क्यों बला क्योंकि जितना भी real number है वो सारा के सारा complex number है याद रखिएगा यह बात क्योंकि अगर 1 एक real number है तो उस 1 को भी मैं ऐसा लिख सकता हूँ प्लस iota इंटु 0 अब्यस्य बात है लेकिन याद रखिएगा सारा complex number सारा complex क्या है हाँ वही बात है सारा complex number कभी भी real नहीं बन सकता है क्योंकि मानले जेख कोई एक complex number रहता हा जैसे कि 2 प्लस iota 2 तो वह एक complex number है तो वो तो फिर real तो नहीं है लेकिन जितना भी real number रहे हो complex ह सकता है तो माना क्या कि let e be the identity of c मैंने c complex number का मैंने e को identity मान लिया अब e बराबर 0 ले लिया और यह 0 belong कर रहा है c complex number में अब a में आप क्या जोड़ोगे a complex number already a में आप क्या जोड़ोगे ऐसा चीज ना दाएं से a में क्या एसा जोड़ोगे बाएं से जिससे कि आपका result a मिल जाए आपको मतलब a में कोई बदलाव ना आए तो e का value हम 0 e के जगा पर 0 जोड़ेंगे और साथे साथ हम देख पार है कि a पर आपर m प्लस आयोटा है नहीं जो कि विलॉंग करता सी में यानि कि यहां पर identity भी एक्जिस्ट कर गया अब क्या है कि कि पलस ए प्लस एक जाए पर 0 और एक जाए पर 0 इकोल टुए होगे टेका ना जीरो प्लस ए इकोल टुए और एक प्लस जिरो इकोल टुए अपर इकजिस्ट होगे आप इनवर्स छेक करेंगे तो है कि आइजिस्टेंस ओफ इन्वर्स ए बराबर हमने एम-प्लस-अ-इन ले लिया है कना एक कॉम्पेक्टि क्रते हैं मैं में माइनस एड कर देता हूं मल्टिपलाइ कर देता हूं मतलब एडन नहीं पॉल्टिप्लाई कर देता हूं तो क्या हो जाएगा एक वेलू में माइनस हो जाएगा जस्ट माइनस बर्कट ऑप M प्लस ऐउट एंड तो माइनस एम माइनस आउटा एन और यह एक complex number है ठीक है ना तो यानि कि मेरा जो है कि मैं ऐसा कहा सकता हूं कि मैं मान लेता हूं कि addition हम लोग को binary operation दिया हुआ है तो a का inverse कौन हो गिया तो minus a हो गिया simply a minus a 0 हो जाएगा और 0 मेरा क्या है identity element है अना और यहीं हमको प्रूप करना होगा तो चलिए next step में देखते हैं मान लेते हैं सबसे पहले मान लेते हैं कि let b is the additive inverse of a तो b ब्रावर माइनस a होगा तब a plus b और b plus a तब identity element आना चाहिए तो मैं काम करता हूं कि a plus b को लेके चलता हूं हाना पहले एक जगावर रखो वैलू और b का जगावर माइनस a है यह कि बाइस कि M plus iota n ओके अब एक तरफ real को रखेंगे एक तरफ imaginary को रखेंगे रियल पार्ट m-m हो गिया और iota n-n जो कि 0 आया अप पलस iota into 0 आया यानि कि 0 ही आया जो कि identity element ही आया यानि कि 0 बिलॉंग करता है complex number में तो यहां पर inverse भी exist होगी है यानि कि simply यह बात है कि वह number कौन सा number होगा जिसको हम multiply add करे एक के साथ कि वह हमको identity element दे दे यानि कि साफ साफ यह कहना चाह रहा है कि उस element को जो एक के साथ जोड़ा जाए और हमको 0 दे दे तो उस element को एक का inverse कहा जाएगा उस element को क्या कहा जाएगा एक इनवर्स कहा जाएगा इतना है अब a पलस b चेक होगी या b पलस a चेक कर लेते हैं b का वेलू रख दिया मैंने a का वेलू रख दिया फिर एक तरफ रियल पार्ट को एक तरफ इमेंजनरी पार्ट को तो फिर से 0 आ गया a भी विलॉंग किया सी मैं मैंने दोनों तरफ देख लिया दोनों तरफ से देख लिया चली मतलब चारों के चारों कंडिशन साडिस्पाइड हो गिया दर जोल फॉर फोस्ट्रूलेट साडिस्पाइड सो सेट आफ कॉंप्लेक्स नंबर इज ए ग्रूप अंडर एडिशन चली लास्ट एक एक्जांपल बचा हुआ है अच्छा इसको कॉमुटेटिव दिखाना था ना जापल 11 हां तो आए इसको दिखा देख कॉमुटेटिव एक कोई दो ठो कॉंपलेक्स नंबर है मान लेते एक का वैलू यह है और जब्लस प्लस यूटा और बी का वैलू प्लस आईटा क्यू पहले तो एपलस बी निकाले इमेजनेरी पाट को एक तरफ किया, इसको equation 1 का नाम दे दिया, ओके अब B प्लस A लेते, B का वैलू P प्लस IOTA Q ले लिए और A का वैलू M प्लस IOTA N ले लिए एक तरफ रेल पाट को किया, एक तरफ इमेजनेरी पाट को किया और रिजल्ट आया मेरा M प्लस P आयोटा N प्लस Q ये equation number 2 मान लिया, तो equation number 1 को गहर से देखिया और 2 को गहर से देखिया, दोनों value सेम है यहां इसलिए यहां पर लिख देंगे, from equation 1 and 2 we have A प्लस B बराबर B प्लस A hence AB is commutative इसलिए AB commutative हो गया hence all five postulates are satisfied, पांचों के पांचों condition satisfied हो गया therefore, state of complex number is an abelian group under addition अना, अई आगे रिखते example number 11 last है, लेकिन बहुत important आगे रिखते है prove that the state of 90 complex number एक मिने अमपाने पी लेते है कह रहा है prove that the state of non-zero complex number is an abelian group under multiplication हम को यहाँ पर prove करना है कि state of non-zero complex number यहाँ पर अब complex number को मैं 0 नहीं ले सकता हूँ पहले 0 भी एक complex number हुआ करता था लेकिन अब मैं नहीं लूँँगा अगर जीरो लूँगा तो फिर उसका inverse हमको मैं नहीं निकाल पाऊंगा और पूरा मामला गड़ब्ड हो जाएगा फिर complex number का state non-zero complex number का state of alien group तो दूर की बात group ही नहीं पर पाएगा क्योंकि under multiplication जब भी कहें तब 0 से आप जितना बच सको बचो हाँ क्योंकि अगर 0 वाला तुम सेट लोग है भबू तो उसको उस 0 का तो reciprocal चाहिए ही क्योंकि each and every element का जो एक inverse exist करना चाहिए एक दूगों का कर गया तो वह ज्यादा बड़ा बात नहीं है तब तो वह group नहीं होगा सब का होना चाहिए each and every element का तो चलिए आए प्रूब करते हैं let's see star be the state of non-zero complex number closure law में सेटिस्पाइट करने के लिए सबसे पहले हम एक को कोई complex number मान लेते हैं जीरो complex number एम प्लस एयोटा एन और पी प्लस एयोटा क्यूब जो की बिलॉंग कर रहा है नंजीरो complex number में हमें एवी को यह सदेखें ना ise game callem yota Q UK से एक वर आउटा n को पी से इ Sinn ko आयोटा क्यूव से लंबा प्रोसीद्स चल ऐगा मैंने डिच्ट क्लिग दिया MP1 Nq क्यूब प्लस आयोटा एं क्यूब प्लस एन पी होगा ठीके ना को आः कि हूँ हो अ हो यह बढ़न से देखें MP-NQ एक रियल नंबर आ रहा है और यानि कि यह इस फॉर्म में है देखिए which is of the form of x plus iota y and hence it belongs to c star और यह c star में भी belong करता है वो c star है ना और यह c star में भी belong कर रहा है complex complex number में भी belong कर रहा है यहां पर एक mistake हो गया बच्चों यहां पर सी सिर्फ लिख दिये हैं उसके उपर में इस टैरिक भी स्टार भी दे देना ठीके ना क्योंकि उस वही तो नंजीरो रियल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है तो तब ममको ए भी belongs to c मिल जाएगा अई यह दिए क्लोजर सरिस्पाइट होगी है कि अब अब करना है ना एक का वैलू मान लिया m plus iota n और बी का वैलू मान लिया पी प्लस iota कियो असी का वैलू मैं is ku Emperor आप ल Kiss Pure यह पचा इदर एंज कॉमल लेंगे यहापर पी ऊकहना अब देख सकते हो i amय का अपन ले एह को आम P u माइनस qm Jag kulli करेंगे फिर एम को मैं एवटा म इंट op १्य पिवी प्लस q 59 wissen प्लै करेंगे प्रस फिर आयोट n को मैं p u minus q v से multiply करेंगे फिर iota n को मैं iota p v plus q u से multiply करेंगे और iota i square हो जाएगा ठीके ना मतलब i square का मतलब n क्या हो जाएगा n हो जाएगा okay minus n iota का square का मतलब क्या होते है minus 1 तो minus n हो जाएगा अब इधर आपका हो गया m p u और m q b और n p v और n q u हो गया अब पलस iota common लिया तो m p v और m q u यह यह पूरा मैंने एक तरफ real part को छाट के रख दिया एक तरफ image नहीं पाट को छाट के रख दिया तो चलिए मैंने क्या किया काम a into b into c निकाला अब आप इसी परकार से a into b तो इसके बाद फिर देखोगे क्या यह equation number one है और यह equation number two है दोनों का दोनों वैलों आप देखो बढ़ियां से बराबर है कि देख लो कि वन देखा अब टू देखा भाई ठीक है ज्यादा अच्छा तो अब होगा जब आप साथ साथ लिखते चले तो और अच्छा होगा ठीक है न हैंस फ्राम one and two a into b into c equal to a into b into c हो गया अब अब आइडेंटिटी दिखाएंगे existence of identity आप सी स्टार सिस्टार में हम लोग दिखाएंगे मतलब दढ़ड़ 0 complex नबर में दिखाएंगे कि identity exist करता है मान लेते कि इस कोई जो है कि मल्टिप्लिकेटिटिव आईटिटिटी है वीचिज कॉंप्लेक्स और complex है in nature में मान लेते हैं तो यह बराबर मल्टिप्लिकेटिव का बात किया है operation में तो obvious सी बात है identity element क्या हो जाएगा one होगा मल्टिप्लिकेटिव identity element क्या होता है तो one होता है तो one को मैं लिख सकता हूँ one plus zero into iota तो यानि कि one होगा for a into e और e into a बराबर a होगा मतलब कोई भी a अगर complex नंबर लेते हैं तो अगर e से multiply करे arches से arches तरफ से और LHS तरफ से भी तो वह हमको a ही देगा यानि कि complex number में कोई बदलाव complex number a में कोई बदलाव नहीं होगा for all a belongs to c plus c c plus नहीं c star यानि कि जितना भी a type का element complex number में नंजीरो complex number में वह सभी के लिए संतुष्ट कर रहा है अब लास्ट है existence of inverse देखिए इन्वर्स अगर exist कर जाए तो भी तो भी ग्रूप हो जाएगा तो मान लिया मैंने इस प्रकार से अब एक इन्वर्स क्या होगा वन भाई होता है तो ए बराबर एक्स प्लस आटा वाई है तो वन भाई यह क्या हो जागा वहना पून एक्स प्लस आटा वाई अब इसको करणा अगरें ऑटा तो मिने सब्सक्राइब का बाइस अगरी का करता हूं कि इसको बांड दोगा x upon x square plus y square और minus iota y upon x square plus y square आप देख सकते हो यह complex form में है एक real part है और एक imaginary part है जो की complex form में है यानि की जो hysteric form में है c star 0 real number के state में belong करता है तो and a into 1 by a equal to हमको क्या मिल रहा है one मिल रहा है क्या मिल रहा है तो one मिल रहा है simply अगर समझे तो यानि की identity मिल रहा है और identity उपर में भी मिला हुआ है हमको one multiplicative identity one होता है यानि की हम लोग ऐसा समझेंगे की a में कौन सा ऐसा number multiply किया जाए जिससे की वो one आ जाए क्योंकि one तो identity element है कोई भी number को किसी दूसरे number से अगर multiply करते हैं अगर one आ जाता है तो दोनों एक दूसरे का inverse होता है याद रखेगा तो e मेरा बिलॉंग कर गिया one c star क्या non zero real number को division कर रहा है तो one भी तो non zero है यानि कि वो भी तो बिलॉंग करेगा c star में हिंस फोर पॉस्टुलेट्स आर सैटिस्पाइड तेरफोर दिशेट ऑफ नन जीरों complex नमबर इज ग्रूप अंडर multiplication और लास्ट एक प्रोपर्टी को दिखाना है कमुटेटीब दिखा देंगे तो अबिलियन भी हो जाएगा तो मान लिया कि यह कोई कोई complex number यह एंप्लस आयोटा एन के फर्म में और भी कोई complex नमबर आप्लस आयोटा क्यू के फर्म में जो कि सी स्टार जो की सी स्टार नन जीरो रियल नंबर के सेट में बिलाउंग करता है अब A इंटू भी निकालेंगे और B इंटू ए निकालेंगे दोनों का दोनों अगर वेलू बराबर आ गिया मतलब LHS बराबर आ गिया तो सियोर सोट है यह कमूटेटिव हो जाएगा A का वेलू M प्लस आयोटा N और B का वेलू P प्लस आयोटा Q इंटू करते हैं दोनों में तो मेरा M P मैनस N Q प्लस आयोटा M Q प्लस N P आएगा अब करके देख सकते हो मैं करके देख चुका हूँ B इंटू A करेंगे तो B के जाएपर P प्लस आयोटा Q और A के जाएपर M प्लस आयोटा N Solve करेंगे P M माइनस Q N आएगा और प्लस आयोटा Q M प्लस P N आएगा ठीक है ना या Q M को मैं गुमा के लिख सकता हूँ M Q और P N को गुमा के लिख सकता हूँ M Q तो अब आप देख सकते हो equation number 1 और equation number 2 से LHS RHS बरावर हो गया So it is commutative इसलिए commutative हो गया Hence A into B और equal to B into A हो गया Last बचा हुआ है Hence all 5 postulates are satisfied Therefore the state of non-zero complex number is an abelian group proof हो गया तो चलिए आसा करते हैं कि आप सभी को ये video lecture session बहुत अच्छा लगा होगा lecture number 14 अब मिलते हैं आप सभी के साथ lecture number 15 में तब तक के लिए जोहार खुस रही आवाद रही पढ़ते रही है धन्यवाद